हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी लोगों का study iq पर। के साथ आप लोग जुड़ चुके हैं। मैं शुभम सरथालिया एक और विषय पे, एक और टॉपिक पे बात करने के लिए। दोस्तों आप चाहें तो इंस्टाग्राम, फेसबुक या टेलीग्राम के माध्यम से मेरे साथ कनेक्ट कर सकते हैं। कोई भी आपका डाउट है, कोई आपकी क्वेरी है, आप यहाँ पर मुझसे। जिस विषय पे हम बात करने वाले हैं वो संबंधित है हरियाणा से। तो हरियाणा राज्य में भिवानी जिले का एक गांव जिसका नाम है सुई, उसको कुछ ही समय पहले देश के महामहिम राष्ट्रपति महोदय द्वारा उस गांव का उद्घाटन किया गया है। सुनने में बड़ा अजीब लगेगा कि गांव का उद्घाटन क्यों किया गया है। उद्घाटन तो कोई ऐसी चीज का होता है, कोई नया प्रोजेक्ट बनाया जाए। तो Adarsh Gram Yojana यानी कि मॉडल विलेज बनाना एक गांव को, और उसके बाद उसमें सारी आधुनिक फैसिलिटीज लगा करके उसके बाद एक आदर्श विलेज के रूप में इसको इनॉग्रेट माननीय राष्ट्रपति महोदय द्वारा किया गया है। विस्तार से समझेंगे इस पूरे के पूरे आर्टिकल। अगर आप हरियाणा स्टेट एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, चाहे पब्लिक सर्विस कमीशन है, जुडिशरी या एसएससी हो, किसी भी कोर्स के लिए आप हरियाणा एग्जाम्स में प्रिपेयर कर रहे हैं, study I Q dot com या study iq की ऐप बेहतरीन स्मार्ट कोर्सेज इस के लिए जरूर। दोस्तों, देश के माननीय राष्ट्रपति महामहिम राष्ट्रपति कुछ ही समय पहले हरियाणा के भिवानी जिला पहुंचे थे, जहां पर उन्होंने एक गांव की एक विलेज के अंदर बहुत सारी नई नई फैसिलिटीज डेवलप हुई थी, उन फैसिलिटीज को, पब्लिक फैसिलिटीज को, सार्वजनिक सुविधाओं को इनॉग्रेट किया है। तो ये गांव सुई नाम का ये गांव है। The president while speaking on the occasion said rural development is the basis of national development in our village dominated economy. Undoubtedly Bharat के अंदर जो देश की अर्थव्यवस्था है वो कहीं ना कहीं ग्रामीण अर्थव्यवस्था उसमें एक अहम भूमिका निभाती है, क्योंकि आज भी मेजर पोर्शन जो है वो रूरल एरियाज का है। इसीलिए हमेशा कहा जाता है कि अगर भारत को देखना है तो ग्रामीण क्षेत्रों में जाकर के देखिए। अगर ग्रामीण क्षेत्रों का विकास होगा तो भारत का विकास डेफिनेटली होता हुआ नजर आएगा। और इसी दिशा में ये एक इंपॉर्टेंट कदम था जहां पर एक मॉडल विलेज तैयार किया गया है हरियाणा के भिवानी में। तो इस विलेज के अंदर सार्वजनिक सुविधाओं का इनॉग्रेशन माननीय राष्ट्रपति महोदय द्वारा किया गया और उन्होंने कहा कि इस तरीके के ओकेजन से जो ग्रामीण विकास है उसमें बहुत ज्यादा तेजी देखने को मिल रही है। तो भिवानी जिले के अंदर ये एक तहसील है जिसका नाम है बवानी खेरा। तो बवानी खेरा तहसील में एक छोटा सा गांव है सुई, जिसको Adarsh Gram Yojana के तहत डेवलप किया गया है। Sui is a village of Bhawani Khera tehsil in Bhiwani district. तो जिला भिवानी है हरियाणा का, तहसील जो है वो भवानी खेरा है। 10 किलोमीटर दूर है ये अपने डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर से, और हरियाणा की राजधानी चंडीगढ़ से करीब 256 किलोमीटर की दूरी पर यह गांव बसा हुआ है। इस गांव का आदर्श गांव सुई, इसका उद्घाटन समारोह हुआ था जिसमें माननीय राष्ट्रपति महोदय पहुंचे थे। ये पूरा का पूरा गांव डेवलप किया गया है Adarsh Gram Yojana के तहत। अब यहां पर ज्यादा इंपॉर्टेंट ये है कि adarsh gram yojana kya hai. Adarsh gram yojana नाम से समझ आता है, एक आइडियल, एक मॉडल विलेज डेवलप करना। इस योजना को के अंतर्गत गांव का विकास, ग्रामीण क्षेत्रों का विकास किया जाता है। The development of model villages.
आदर्श ग्राम जिसको हम कहें, मॉडल विलेज कहें, तो गांव के अंदर ऐसी फैसिलिटीज दी जाएं कि वो दूसरे रूरल एरियाज के लिए एक मॉडल बन जाए, एक आदर्श बन जाए। इस तरीके की डेवलपमेंट को आदर्श ग्राम नाम दिया जाएगा। Through the implementation of existing schemes and creating new initiatives designed for local context which may vary from village to village. Already ग्रामीण क्षेत्रों के विकास के लिए रूरल डेवलपमेंट डिपार्टमेंट है, रूरल डेवलपमेंट मिनिस्ट्रीज है और उनके पास एन नंबर ऑफ स्कीम्स और इनिशिएटिव्स मौजूद है। यहां पर काम सिर्फ इतना है कि उन सारे के सारे इनिशिएटिव्स को, स्कीम्स को इंप्लीमेंट किया जाए सो that गांव के अंदर best of the facilities provide की जा सके। इस पूरे के पूरे इनिशिएटिव को Adarsh Gram Yojana नाम दिया गया है। Creating model of local development which can be replicated in other villages. किसी भी एक गांव को आइडेंटिफाई कीजिए, वहां पे state of the art facilities दीजिए, मॉडल इंफ्रास्ट्रक्चर जितना पॉसिबल हो सकता है, बुनियादी सुविधाएं उस गांव को और गांव के लोगों को दी जाएं ताकि बाकी सारे गांव के लिए, देश भर के ग्रामीण क्षेत्रों के लिए वो एक डेवलपमेंटल मॉडल बन जाए जिसको रेप्लिकेट किया जा सके, जिसकी तर्ज पर अन्य ग्रामीण क्षेत्रों का विकास भी जो है वो किया जा सके। तो ये जो Adarsh Gram Yojana है ये अलग अलग टाइप्स की है। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट है saansad gram yojana, प्रधानमंत्री ग्राम योजना, विधायक ग्राम योजना और स्वप्रेरित ग्राम योजना। ओवरव्यू में मैं आपको समझाता हूं। सांसद यानी के एमपी, तो एमपी जो है वो एक विलेज को आइडेंटिफाई करे और अपने जो उनका एमपी लेड फंड जिसको कहा जाता है उसके अंतर्गत आने वाली राशि से उस पर्टिकुलर गांव का विकास करें, उसको saansad adarsh gram yojana कहा जाता है। इसी की तर्ज पर माननीय प्रधानमंत्री जी द्वारा प्रधानमंत्री ग्राम योजना को जो है वो शुरू किया गया है। ये स्कीम जो है वो क्या कहती है कि किसी एक गांव को आइडेंटिफाई करके उसका डेवलपमेंट करना। उसी तरीके से विधायक, ये हरियाणा सरकार द्वारा शुरू की गई योजना है, विधायक यानी कि एमएलए, तो मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली, विधायक जी भी इसी तर्ज पर एक गांव को आइडेंटिफाई करेंगे, उसका विकास करेंगे। तो आ, सांसद हैं, प्रधानमंत्री हैं, विधायक हैं और उसके अलावा तीसरा और मोस्ट इंपॉर्टेंट स्वप्रेरित यानी कि सेल्फ इंस्पायर्ड। इस स्वप्रेरित Adarsh Gram Yojana के तहत भिवानी जिले का ये सुई गांव जो है इसका विकास किया गया है। स्वप्रेरित यानी कि सेल्फ इंस्पायर्ड, सेल्फ मोटिवेटेड। यहां पर जरूरी नहीं है कि कोई सांसद है या कोई विधायक है या प्रधानमंत्री है वही ग्राम का विकास कर सकते हैं। गांव में कोई भी व्यक्ति हो, कोई संगठन हो, कोई ऑर्गेनाइजेशन हो, अगर वो चाहते हैं कि उनके गांव का विकास हो तो वो वॉलंटरीली आकर के अपने गांव के विकास के लिए सहयोग दे सकते हैं। ये जो है ये स्वप्रेरित Adarsh Gram Yojana के तहत आएगा और इसी स्वप्रेरित Adarsh Gram Yojana के तहत ये सुई गांव जो है इसको डेवलप किया गया है। Sansad Adarsh Gram Yojana, this was started by the honourable prime minister in 2014। Haryana के अंदर इसको शुरू किया गया था 2014 में माननीय प्रधानमंत्री जी द्वारा। यहां पर जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है, under this scheme the honourable MP will identify one gram panchayat with a population of 3000 to 5000 other than his own village or the village of his supposed to be developed. माननीय जो सांसद है वो एक गांव का डेवलपमेंट कराएंगे, उसका विकास कराएंगे जिसकी पॉपुलेशन 3000 से 5000 के बीच होनी चाहिए। लेकिन कंडीशन ये है कि वो गांव ना तो सांसद का अपना पैतृक गांव हो और ना ही उनकी धर्मपत्नी का हो, या अगर सांसद महिला है तो ना ही उनके जो सपोज उनके पार्टनर हैं, उनके पति हैं, उनका और उन यानी कि सांसद महोदय का खुद का और उनके पार्टनर का, उनके जीवन साथी का गांव छोड़ करके किसी भी गांव को वो आइडेंटिफाई करके उसका विकास करा सकते हैं अपने क्षेत्र में। तो ये जो था ये saansad adarsh gram yojana थी। उसी तरीके से प्रधानमंत्री Adarsh Gram Yojana, ये एक ऐसी स्कीम है जो 2009-10 में शुरू की गई थी। कोई भी ऐसा गांव जिसकी पॉपुलेशन जो है उसमें 50% से ज्यादा शेड्यूल कास्ट पॉपुलेशन है, यानी कि अनुसूचित जाति की जो मौजूदगी है वो उस गांव की जनसंख्या में 50% से ज्यादा की आबादी है, तो वहां पर उस गांव को केंद्र की ओर से कुछ विशेष फंडिंग्स दी जाएंगी ताकि उस गांव का विकास हो सके प्रधानमंत्री Adarsh Gram Yojana के तहत। उसी तरीके से स्वप्रेरित Adarsh Gram Yojana, ये जो है it may be developed by the interest of organisation individual. MP साहब, एमएलए साहब और सेंट्रल गवर्नमेंट का प्रधानमंत्री Adarsh Gram Yojana, ये तो आगे के पॉलिटिकल ऑफिसेज जिनके पास हैं, जो राजनेता हैं, वो अगर किसी गांव का विकास करते हैं, लेकिन जरूरी नहीं है, हो सकता है कि आप भी चाहते हो कि आप अपने गांव के विकास में सहयोग दें, तो आपके लिए हरियाणा सरकार ने स्वप्रेरित Adarsh Gram Yojana को शुरू किया। आदर्श ग्राम में भी developed by the interested organisation और इंडिविजुअल, कोई भी एक संगठन है या फिर कोई एक इंडिविजुअल है, कोई व्यक्ति है जो चाहता है कि मैं अपने गांव का विकास करना चाहता हूं, वो इसमें हिस्सेदारी कर सकते हैं। ग्राम पंचायत और राज्य सरकार के विभिन्न विभागों के साथ हिस्सेदारी में कंबाइंड एफर्ट से कि किसी पर्टिकुलर गांव में मान लीजिए पानी की, पीने के पानी की व्यवस्था नहीं है, तो अगर आप चाहते हैं कि आप अपने गांव में पीने के पानी की व्यवस्था कराना चाहते हैं तो आप कंसर्न जो भी वाटर डिपार्टमेंट है अपने स्टेट का, उनके साथ बात करके कि जो भी सहयोग राशि है वो आप देंगे और जो डिपार्टमेंट है वो उसको इंप्लीमेंट करेगा। तो एक ज्वाइंट एफर्ट से इंडिविजुअल या ऑर्गेनाइजेशन किसी भी ग्राम का, किसी भी गाँव का विकास करा सकते हैं। An organization or individual may adopt a village or a part of it and volunteer to undertake all the activities of development. तो कोई भी व्यक्ति या कोई संगठन अगर चाहे तो किसी पूरे के पूरे गांव को या गांव के एक हिस्से को, जरूरी नहीं है कि बहुत बड़ा गांव है तो पूरे के पूरे गांव में ही विकास कराना है। आपने गांव का एक एरिया आइडेंटिफाई किया कि इस पर्टिकुलर एरिया में मैं मान लीजिए सड़क बनवा दूंगा या गलियां पक्की करवा दूंगा या स्ट्रीट लाइट की व्यवस्था कराऊंगा, पीने के पानी की व्यवस्था कराऊंगा, स्कूल्स आदि यहां पर बनवाऊंगा। तो कोई भी डेवलपमेंटल एक्टिविटी अगर आप करना चाहते हैं तो वो स्वप्रेरित Adarsh Gram Yojana के तहत आएगी। और उसी योजना के तहत मॉडल विलेज सुई, जो कि जिसकी हम बात कर रहे हैं, वो बनाया गया है। ये गांव जो है आज के समय में state of the art facilities यहाँ पर मौजूद है। यहाँ पर झील है, प्रॉपर रोड्स बने हैं, लाइब्रेरी है और अदर विकासात्मक गतिविधियां यहाँ पर हो चुकी हैं। तो एक मॉडल विलेज, क्योंकि इस तरीके की फैसिलिटीज अगर गांव में मिलती हैं, लेक है, पक्की सड़कें हैं, पढ़ने के लिए लाइब्रेरी है और बहुत सारी चीजों का विकास यहाँ पर हो रहा है, तो दूसरे ग्रामीण क्षेत्रों के लिए वो एक मॉडल, एक इंस्पिरेशन, एक आदर्श ग्राम बन जाता है, जिस वजह से इस योजना को Adarsh Gram Yojana नाम दिया गया है। कौन सी? सेल्फ इंस्पायर्ड, स्वप्रेरित Adarsh Gram Yojana. इस गांव को किसने डेवलप किया? मैंने आपसे कहा कि ऑर्गेनाइजेशन या इंडिविजुअल करा सकते हैं, तो सुई गांव के ही रहने वाले एक उद्योगपति Seth Krishan Jindal, who hails from Sui village of Bhiwani district of Haryana. तो हरियाणा के भिवानी जिले के सुई गांव के एक जाने माने उद्योगपति सेठ कृष्ण जिंदल ने इस गांव का विकास कराया है। तो उनका कहना है कि 5 अगस्त 2014 को माननीय प्रधानमंत्री जी ने जितने भी विधायक और सांसद हैं देश के, उनसे आग्रह किया था कि वो सभी लोग एक एक गांव को आइडेंटिफाई करें और उसके विकास में अपना योगदान दें। अगर इंडिविजुअल लेवल पर एक एक गांव डेवलप होता है तो उससे अल्टीमेटली पूरा का पूरा भारत जो है वो विकसित होगा। और इसी चीज से इंस्पायर होकर के सेठ कृष्ण जिंदल जी ने फैसला लिया कि अगर देश के प्रधानमंत्री विधायकों को या सांसद महोदय को कह रहे हैं तो क्यों ना वो एक उद्योगपति होने के नाते अपने गांव के लिए कुछ करें। तो इस चीज से इंस्पायर होकर के उन्होंने ये फैसला लिया कि वो अपने गांव के पिछड़ेपन को दूर करेंगे और उन्होंने अपने गांव में, सुई गांव में काफी सारे विकासात्मक गतिविधियां करवाई। और उसी तर्ज पर जब उनको लोगों ने ऐसा कराते हुए देखा तो बहुत सारे लोग ऐसे थे जो इस गांव के विदेशों में सेटल्ड थे। जब उन्होंने ये पूरी की पूरी प्रक्रिया देखी तो उनका भी मन हुआ कि क्यों ना हम भी अपने गांव के बढ़ोतरी के लिए, गांव के डेवलपमेंट के लिए योगदान, अपना कंट्रीब्यूशन दे। और उन्होंने on the same line several people who have settled abroad have expressed their expressed their desire to help their native villages. तो जो भी लोग जो ग्रामीण क्षेत्रों के थे, अभी विदेशों में सेटल्ड है, उन्होंने ये इच्छा जाहिर की कि हम भी अपने पैतृक गांव को विकसित करना चाहते हैं। A water treatment plant will be built to prevent the dirty water of Bhiwani city from entering the village so that water can be treated and used for irrigation. तो इसी तर्ज पर किसी ने इच्छा जाहिर करी कि मैं अपने गांव के विकास में एक वाटर ट्रीटमेंट प्लांट बनाना चाहता हूं, क्योंकि भिवानी जिले का सारा का सारा जो गंदा पानी है वो इस गांव की ओर आता था। तो उस जंक्शन पे जहां से ये पानी गांव के अंदर एंटर होता था वहां पर एक वाटर ट्रीटमेंट प्लांट लगाया जाएगा। इस ट्रीटमेंट प्लांट के जरिए शहर से आने वाला सारा का सारा गंदा पानी को ट्रीट करके, साफ करके इरिगेशन के लिए यूज किया जाएगा। तो इस तरीके से इंडिविजुअल और ऑर्गेनाइजेशनल कंट्रीब्यूशन से गांव के अंदर state of the art facilities विकसित हो रही हैं। The model village would be like an example for other villages in other states and countries to initiate developmental project on similar scale. इस तरीके की जो योजना है वो सिर्फ गांव, सुई गांव तक सीमित नहीं है। सुई गांव को देखते हुए पहले तो हरियाणा के सारे गांव और उसके बाद देश के हर राज्य के गांव को विकसित करने की एक एग्जाम्पल जो है वो सेट होगी। तो इस प्रोसेस को देखते हुए हो सकता है दूसरे राज्यों के, दूसरे क्षेत्रों के लोग जो चाहते हैं अपने गांव के लिए कुछ करना, वो भी मोटिवेट होकर के इस तरीके की डेवलपमेंटल एक्टिविटीज करें। और अल्टीमेटली जब ग्रामीण क्षेत्र, जब गांव देश के विकसित होंगे तो देश का विकास अपने आप होता हुआ नजर आएगा। तो ये एक इंपॉर्टेंट आर्टिकल था जिसके विषय पे हम लोग चर्चा कर रहे थे। अगर आप हरियाणा स्टेट एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, आपके लिए बेहतरीन स्मार्ट कोर्सेज studyiq.com या study iq की ऐप पर आपको मिलेंगे। और study iq के सभी कोर्सेज में फर्स्ट ऑफ जैन से प्राइस हाइक होने वाला है, तो प्राइस हाइक से पहले पहले डेफिनेटली इन कोर्सेज में Enrol करें। Thank you very much, all the best, keep working hard, bye bye, take care, जय हिंद।